Gurugram news channel के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि कोई खबर रह ना जाए। नमस्कार, मैं हूं सुनील यादव और स्वागत है आपका गुरुग्राम न्यूज़ में, जहां हम दिखाते हैं खबरें सिर्फ आपके शहर की। कोरोना के बढ़ते मामलों के बाद अब हरियाणा में भी नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है और ये नाइट कर्फ्यू अब आने वाले जो शादी के फंक्शन है उन पर एक ग्रहण की तरह लग गया है। अब रात नौ बजे के बाद फेरे नहीं होंगे हरियाणा में। ये हम नहीं कह रहे हैं, दरअसल गुरुग्राम के dc yash garg ने साफ कर दिया है कि नाइट कर्फ्यू के दौरान किसी भी फंक्शन की कोई इजाज़त नहीं दी जाएगी, जिससे ये बात साफ हो गई है कि अब जो नाइट कर्फ्यू हरियाणा में रात नौ बजे से सुबह पाँच बजे तक लगाया जाएगा, उस नाइट कर्फ्यू के दौरान किसी भी फंक्शन को इजाज़त नहीं दी जाएगी। और अब इससे संकट उन पर आ गया है जिनकी शादियां आने वाले बाईस तारीख के बाद होनी है, यानी कि जो साय बाईस तारीख के बाद स्टार्ट हो रहे हैं, बाईस अप्रैल के बाद, अब वो शादियां रात में नहीं हो पाएंगी। और अगर दिन में भी अगर कोई अपनी शादी को प्रीपोन कर लेता है कि अगर दिन में कोई शादी का फंक्शन करना चाहता है तो उसके लिए भी पहले डीसी, नगर निगम जॉइंट कमिश्नर या फिर एसएचओ से उसकी परमिशन लेनी होगी। इसके लिए गुरुग्राम जिला प्रशासन ने बीती छह अप्रैल को एक एडवाइजरी जारी की थी, आदेश जारी किया था, जिसमें साफ तौर पर कहा गया कि किसी भी मैरिज हॉल, बैंकेट हॉल या फिर होटल में अगर कोई किसी प्रकार का फंक्शन होता है तो उसके लिए पहले जिला प्रशासन से परमिशन लेनी होगी। और अगर खुले में कोई फंक्शन हो रहा है तो वहां पर केवल पाँच सौ लोगों को इकट्ठा होने की अनुमति होगी, वो भी पूरे कोविड प्रोटोकॉल के साथ। और अगर कोई इंडोर कार्यक्रम हो रहा है तो वहां पर कैपेसिटी उस हॉल की पचास प्रतिशत के नीचे रहेगी, यानी कि अगर इंडोर कोई कार्यक्रम हो रहा है तो उसमें दो सौ से ज़्यादा, अगर किसी हॉल की कैपेसिटी चार सौ है तो उसमें केवल दो सौ लोगों को अनुमति होगी, दो सौ से ज़्यादा किसी भी हॉल में अनुमति नहीं होगी कि लोग इकट्ठे हो पाएँ। इसके अलावा सभी कोविड प्रोटोकॉल्स की पालना करनी होगी और ये सुनिश्चित करेगा जो संबंधित थाना प्रभारी होगा उसकी जिम्मेवारी लगाई गई कि उनके इलाके में अगर कोई इस तरह का कोई फंक्शन हो रहा है, फैमिली फंक्शन है, शादी प्रोग्राम है, तो उनको लेकर जो पुलिस है वो खासतौर पर निगरानी रखेगी और लापरवाही करने वालों पर आईपीसी के तहत, डिजास्टर मैनेजमेंट के तहत कार्रवाई की जाएगी।
सर, नाइट कर्फ्यू इम्पोज हो चुका है, ऐसे में लोगों के मन में संशय है कि जो जिन्होंने बुकिंग ली हुई है शादियां वगैरह, उनके लिए क्या आप मैसेज देंगे? नाइट में क्या शादियां हो पाएंगी या उन्हें अभी
जी, नौ बजे के बाद किसी प्रकार के समारोह नहीं हो पाएंगे।
तो ऐसे में क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
यदि मेरा मैसेज यही है कि इस समय जब एक बहुत डिफ़िकल्ट पोजीशन है सभी के लिए, तो ऐसे में आप समारोह को छोटे रखें, कोविड नॉर्म्स का पालना करें और जो सरकार की तरफ से निर्देश आ गए हैं कि नौ बजे के उपरांत किसी प्रकार की मूवमेंट अलाउड नहीं होगी। यदि किसी को भी कोई समारोह करना भी है तो उसको वो नौ बजे से पहले ही निपटा लें।
सर, जो नौ बजे से पहले दिन में अगर समारोह करने हैं तो उसके लिए क्या डीसी ऑफिस से परमिशन चाहिए?
जी, परमिशन तो चाहिए ही, वो सरकार के पिछले आदेश थे ही कि किसी भी प्रकार का चाहे सोशल फंक्शन हो, पॉलिटिकल फंक्शन हो, रिलीजियस फंक्शन हो, उससे पहले उपायुक्त की पूर्व अनुमति आवश्यक है।
कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते गुरुग्राम में आज डिस्ट्रिक्ट रेड क्रॉस सोसाइटी की तरफ से एक जागरूक रथ को हरी झंडी दिखाई गई। गुरुग्राम के dc yash garg ने इस रथ को हरी झंडी दिखाई, जो कि गुरुग्राम के अलग-अलग इलाकों में जाकर लोगों को जागरूक करेंगे कि कैसे कोरोना से बचना है, कोरोना को लेकर नियमों की सारी पालना करनी है। इसी सब जागरूकता अभियान के तहत अगले 15 दिनों में ये रथ पूरे गुरुग्राम जिले को कवर करेगा और अलग-अलग इलाकों में जाकर लोगों को जागरूक करेगा।
जी देखिए, जैसे आपको पता है कि विगत कुछ दिनों में कोरोना केसेस में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है, पूरे देश में भी, गुरुग्राम में भी। और इस समय में ये बड़ा आवश्यक है कि जो पब्लिक का हमें साथ मिले। ऐसे में जब सब कुछ खुला हुआ है तो हम सभी लोग अपने जीवन में कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर्स को अपना कर ही इस बीमारी के संक्रमण को तोड़ सकते हैं या उसकी चेन को रोक सकते हैं। तो उसी की कड़ी में ये कदम है जो जिला रेड क्रॉस सोसाइटी की ओर से उठाया गया है और इसमें एक हम वाहन चला रहे हैं जो हमने एम ये रखा है कि अगले पंद्रह दिन में हम पूरे ज़िले को, पूरे शहर को इसमें कवर कर लें। इसमें वॉलंटियर्स की ड्यूटी भी रहेगी और इस वैन के माध्यम से हम यही मैसेज लोगों को देना चाहेंगे कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर्स को अपनाना कितना आवश्यक है और हम इसको कैसे अपने जीवन में अपना सकते हैं।
पिछले साल लॉकडाउन के चलते बहुत से लोगों की शादियां टाल दी गई या फिर जिन्होंने शादियां की उन्होंने घर के परिवार के सदस्यों के बीच ही सात फेरे लिए, लेकिन इस बार नाइट कर्फ्यू के दौरान अब किसी भी शादी को अनुमति नहीं दी जा रही है। इस खबर के बारे में आप हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर दीजिएगा। साथ ही साथ आप इस खबर को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास सही जानकारी सही समय पर पहुंच पाए। नमस्कार।